जय जीवदानी। Beauty with Astrology की फाउंडर मैं kaamini khanna आप सभी समझदार श्रोताओं के साथ एक बार फिर एक चर्चा का विषय लेकर हाजिर हूँ। चर्चा ये है कि guru margi हो रहे हैं। इस चर्चा को मैं आगे बढ़ाऊं सबसे पहले आप सबसे नम्र निवेदन कर दूं कि सब्सक्राइब कीजिए मेरा ये YouTube channel YouTube slash beauty with astrology. जब आप सब्सक्राइब करेंगे तो पॉप अप होकर ऊपर बेल बटन आएगा और उसे क्लिक करते ही मेरे चैनल की सभी जानकारियाँ आप तक सबसे पहले पहुँचती रहेंगी। मैं जो RASHIFAL बताती हूँ वो लग्न के अनुसार है और जिन लोगों को CONSULTANCY चाहिए वो लोग WhatsApp नंबर पे WhatsApp कर सकते हैं। तो चलिए, चर्चा पहले ही जो हो चुकी है डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल देती हूँ। मेष से लेके मीन राशि पर guru के मार्गी होने का कितना अच्छा वाला प्रभाव पड़ने वाला है, इसकी मैंने आपसे विस्तृत चर्चा की है और प्लीज़ उस वीडियो को गौर फरमाइए और देखिए डिस्क्रिप्शन में जाके कि guru margi हो गए तो मेष से लेके मीन राशि पर कितने अच्छे वाले प्रभाव पड़े, क्योंकि गुरु जो हैं इस बार वो स्वग्रही हैं। वैसे कई राशि वालों के गुरु कारक नहीं होते, उनको भी फायदा दे रहे हैं गुरु, और इसकी विस्तृत चर्चा मैंने आपके साथ की है। अभी एक जनरलाइज चर्चा मैं आपको बताती हूँ कि जैसे गुरु जो हैं ये जहाँ पर बैठते हैं, लोग कहते हैं कि उस चीज़ को दबा देते हैं वो, लेकिन मैं इस बात में बिल्कुल नहीं मानती। गुरु अगर स्वग्रही हो, गुरु अगर उच्च के हों तो वो अच्छा ही करते हैं, बशर्ते देखा ये जाता है कि गुरु पर दृष्टि किसकी है, गुरु जो है कितनी डिग्री का है, गुरु मृत अवस्था में तो नहीं, गुरु साथ साथ मार्गी है, उदित है, जन्म के वक्री हैं, मार्गी हैं, क्या है, सब देखने के बाद ही ये चर्चा की जाती है कि गुरु जो हैं वो जहाँ बैठेंगे वहाँ दबा देंगे क्या आपको, या आपके राशि या आपके लग्न को या आपके भावों को, उसके बाद ही ये डिसाइड किया जाएगा। इसलिए इस भ्रांति में न रहिए कि स्वग्रही होकर गुरु कोई नुकसान करने वाले हैं। स्वग्रही गुरु फायदा ही देने वाले हैं। और यहाँ पर क्या तमाशा हो रहा है, ये तमाशा है शनि का कि शनि जो हैं वो मकर राशि में बैठ के कर्क राशि को सप्तम दृष्टि से देख रहे थे। सबसे पहले बता दूं आपको कि चंद्र की राशि को जहां जहां भी शनि ने देखा वहां वहां पर नुकसान पहुंचाया, क्योंकि चंद्रमा जो कर्क राशि का स्वामी है वो शनि का शत्रु है और शनि जो है उसकी सप्तम दृष्टि सबसे बलवान होती है। लोग कहते हैं दशम दृष्टि बलवान होती है, दशम भी बलवान होती है, लेकिन सप्तम में शनि उच्च के हो जाते हैं। तो शनि की सप्तम और दशम दोनों ही दृष्टियां बहुत बलवान होती हैं। और वैसे तीसरी दृष्टि से शनि गुरु को भी देख रहे हैं, लेकिन गुरु यहाँ पर स्वग्रही हैं, इसलिए उनका कुछ खास बिगाड़ नहीं पा रहे। बिगाड़ा उन्होंने चंद्रमा के घर का, और जिन जिन भावों में मेष से लेके मीन राशि पर शनि की दृष्टि कर्क राशि पर पड़ रही थी, उन उन भावों को बड़ी तकलीफ हुई है लोगों को। अब याद रहे, अब गुरु क्या करेंगे? गुरु स्वग्रही होकर पंचम दृष्टि से कर्क राशि को, कर्क लग्न को, कर्क चंद्रमा के घर को देखेंगे और शनि का बुरा असर यहाँ पर आधे से ज्यादा कम हो जाएगा। जब इसको इस प्रकार समझें कि जैसे एक अगर कोई इंसान किसी दुश्मन के गिरफ्त में आ गया है और वहां पर उसका मित्र है जो उसको बचाने आ गया है, तो वो काफ़ी आश्वस्त हो जाएगा कि हाँ, अब मेरी सांस बचेगी, मेरी जान बचेगी और मुझे जो नुकसान हो रहे थे मेरे शत्रु के वजह से वो कम होंगे। तो ये फ़ायदा होने वाला है कर्क राशि वाले, कर्क लग्न वाले और सभी के, मेष से लेके मीन राशि वालों के लिए। जहाँ जहाँ पर भी ये भाव आता है कर्क राशि वाला, उन उन भावों पर रिलैक्सेशन आपको मिलने वाली है। अब शनि की दशम दृष्टि तुला राशि पर पड़ती है और गुरु की जो नवम दृष्टि है वो पड़ रही है वृश्चिक राशि पर। अब आप कहेंगे कि यहाँ क्या फर्क पड़ेगा? जैसे इन दिनों सूर्य, शुक्र, बुध त्रिग्रही योग बना के बैठे हैं वृश्चिक राशि में, बीच में एक बार चंद्रमा भी नीच के होंगे और चतुर्ग्रही योग बनेगा। मैंने वीडियो दिया है आपको हर राशि का, सूर्य का, शुक्र का, बुध का और चतुर्ग्रही योग का भी आपको विस्तृत विवरण दिया है। तो गुरु की दृष्टि इन तीन ग्रहों को बचाती है। वैसे शुक्र गुरु के मित्र नहीं होते, तो शुक्र यहाँ पर अनकंफर्टेबल हैं गुरु की दृष्टि से, लेकिन साथ में बैठा है बुध जो महालक्ष्मी योग बनाता है। ये इनके इन प्रकार शुक्र भी बचे हुए हैं। गुरु की ये दृष्टि जो है वृश्चिक राशि पर जो पड़ती है नवम दृष्टि, उसके कारण काफी कुछ कंट्रोल में रहता है। त्रिग्रही योग होने के कारण भी जिन जिन भावों में सूर्य शुक्र बुध साथ में बैठ गए और सूर्य और शुक्र आपस में मित्र न होने के कारण काफी कुछ परेशानियां लोगों को झेलनी पड़ती हैं। हालांकि लोग बोलते हैं कलानिधि योग बनता है, ये योग बनता है, वो योग बनता है, मैं इन चीज़ों में नहीं मानती। सूर्य और शुक्र जो है जब जब साथ आते हैं तो शुक्र लगन वाले शुक्र के भावों को तकलीफ होती है और ये तकलीफ से बचाने के लिए अब यहाँ पर गुरु उपस्थित हैं मार्गी अवस्था में और उनकी दृष्टि के कारण अब ये तकलीफ नहीं होगी। अब बात करते हैं हम गुरु की सप्तम दृष्टि की। तो याद रहे, गुरु की सप्तम दृष्टि बुध के घर पर पड़ रही है, जो कि उनके शत्रु हैं। अब स्वभावतः गुरु जो हैं वो जीव हैं, वो देवताओं के गुरु हैं, तो किसी का बुरा नहीं करते। इसीलिए ये समझ लीजिए कि भले ही गुरु की दृष्टि अपने शत्रु राशि कन्या, बुध की राशि कन्या पर पड़ रही है, लेकिन उसका कुछ खास बिगाड़ते नहीं, हालांकि बनाते भी नहीं। लेकिन इनकी जो दो दृष्टियां और स्वयं इनका मीन राशि में बैठना सभी लोगों को सुहाता है। बधाइयाँ जी बधाइयाँ, सभी राशि वालों को बधाइयाँ। गुरु हो रहे हैं मार्गी, संतान जिनको उत्पन्न करनी थी उनके लिए भी अच्छे अवसर आए। जिन लोगों को शादियां करनी थी उनके वर वधू के चयन अच्छे हो जाएंगे। जिन लोगों को नौकरी के लिए आगे बढ़ना था उनके नौकरी के लिए आगे बढ़ सकते हैं। जो लोग आध्यात्मिक सात्विक काम कर रहे थे, जैसे astrology या कोई अगरबत्ती ही बेचना भले, तो उसमें उनकी उन्नति होगी। और जो लोग गुरु हैं, लेक्चरर हैं, टीचर हैं, किसी भी तरीके की कोई चीज़ सिखाते हैं, उनकी भी उन्नति हो जाएगी। कई सारे लोग जो बिजनेस करते हैं सोने चांदी ज्वेलरीज का, उनकी भी उन्नति होगी। कई सारे लोग जो कई सारे ओहदों पर हैं, नेता हैं, अभिनेता हैं, जिनके लग्न में गुरु होता है, दशम में गुरु होता है, कई लोगों की ऐसी उन्नति होने वाली है। तो चलिए, ये मैंने आपको बताया। आप जल्दी जल्दी आप उस वीडियो को देखिए जिसमें मेष से लेके मीन राशि पर मैंने गुरु के सारे प्रभाव मेष से लेके मीन राशि पर क्या पड़ेंगे, इसकी विस्तृत चर्चा की है। God bless you, take care and good bye. आज्ञा दीजिए, धन्यवाद और नमस्कार।